अगर आपको भी डोसा पसंद है तो ये वीडियो आपके लिए है क्योंकि आज हम बना रहे हैं बिना दही बिना सोडा बिना इनो सिर्फ पांच मिनट में चाबल के आटे से कुरकुरा डोसा और इतना आसान है बनाना कि आप इसे सुभा के नास्ते में या साम को छोटी मोटी भूक में फटा फट बना कर खा सकते हैं एक डोसा बनाने में सिर्फ दो तीन मिनट का ही टाइम लगता है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं सिर्फ पांच मिनट में कुरकुरा डोसा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप चाबल का आटा लिया है बजन में ये बन फिप् एक छोटी चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच नमक, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम जादा कर सकते हैं एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज, प्याज डालना ओप्सनल है, अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को हटा भी सकते हैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो बड़ी चम्मच कद्दूकस की हुई गाजर, चाहे तो आप गाजर को बारीक बारीक काट कर भी ले सकते हैं दो बड़ी चम्मच, बारी कटा हुआ हरधनिया, एक छोटी चम्मच, कद्दू कस किया हुआ अधरग, अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद, अब हम इसमें डालेंगे पानी, हमने एक कप चाबल का आटा लिया था, तो हम उसी कप से इसमें पानी डालेंगे मैंने ये एक कप पानी डाल दिया, पहले एक कप पानी डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, ताकि इसमें गाठे न बने तो अब हम इसमें एक कप पानी ओर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हमने एक कप चावल का आटा लिया था हमने इसमें दो कप पानी डाला है तो हमें एक कप चावल के आटे भी दो कप पानी डाला है ये देखिए अब ये पतला गोल डोसा बनाने के लिए तैयार है जिस तरीके का मठा होता है न इतना पतला हमें इसे रखना है आप हम वैठर को 2 से 5 मिनट रेस्ट पर रखेंगे जिस से की सूजी और आटा अच्छे से फूल जाएए पाँच मिनट के बाद ये बैटर अच्छे से फूल गया है नीचे तले तक अच्छे से चला लेते हैं और मैं आपको एक बार ओर दिखा देती हूँ ये देखिए एकदम पतला नीव डोसे जैसा बैटर हमें चाहिए अब चलते हैं डोसा बनाने के प्रोसेस पर यहाँ पर मैंने नोनिस्टिक तबा लिया है चाहिए तो आप डोसा तबा पर भी बना सकते हैं तबे को गरम कर लेते हैं और थोड़ा ओयल लगा लेते हैं अब तबा अच्छा गरम हो गया है अब बैटर को तली से अच्छे से चला लेंगे क्योंकि चावल का आटा नीचे बैट जाता है और कट्छी में भर कर इस तरह से बैटर तबे पर डालेंगे जैसे ही डालेंगे डालने के तुरंत बाद ही ये ड्राई होना सुरू हो जाएगा अब गैस की आज को मीडियम कर देंगे और मीडियम आज पर डोसे को सिखने देते हैं एक मिनट में ये सिख गया आब इस पर थोड़ा ओयल या घी लगा देते हैं ये देखिए ये डोसा साइट से तबे को छोड़ने लगा है और बिना इस पैचुला डाले ही ये कितने अच्छे से उठ रहा है तो बस आब इसे पलट कर इधर की साइट भी थोड़ा सा सेख लेंगे बस कुछ सेकिन के लिए और आप देख सकते हैं कि डोसा का कलर भी कितना अच्छा आया है तो पास से दस सेकिन के लिए डोसे को इधर की साइट भी सेख लिया है अब दोनों साइट डोसा अच्छे से सीख गया है तो आब इसे एक तबे से उतार लेते हैं बहुती बढ़िया डोसा बना है और चावल का आटा सर्दियों में सभी के पास अबेलेवल होता है और सुभा नास्ते में या डीनर में डोसा मिल जाए तो क्या बात है बनाना भी कितना आसान है फटा फट घोलो और डोसा बना लो अब दूसरा डोसा भी सेम उसी तरीके से बना लेंगे पहले तबे को ओयल लगा कर ग्रीस करेंगे और बैटर को तले तक अच्छे से चला कर तेज गरम तबे पर डालेंगे तो इसी तरीके से तबे पर कड़्ची गुमाते हुए बैटर डालना है एक डोसा बनानी के लिए मैंने दो कड़्ची बैटर डाला है अब मीडियम आज पर डोसे को सिखने देंगे एक देड़ मिनट के बाद ये सिख गया है तो आप दूसरी साइड पलट देंगे पास दस सेकिंड के लिए इधर भी सिखने देते हैं और ये रेखिए दोनों साइड डोसा अच्छे से सिख गया है तो आप डोसे को तबे से उतार लेते हैं एक डोसा बनाने में आपको तीन मिनट का टाइम लगेगा और बनाना इतना आसान कि ना ही तो चिपकेगा और फटाफट से बैटर घोलो सिर्फ पास मिनट में बिना एनो बिना बैकिंग सोडा बिना दही कुरकुरा डोसा बना लो बो भी चाबल के आटे से तो आप भी ये चाबल का डोसा जरूर ट्राइ कीजिएगा फिर मिलते हैं एक और नई रस्पी के साब तब तक के लिए थैंक्यू फोर वोची